सरकार ने सोयाबीन, मुंगफली, पाम ओयल और सनफ्लावर तेलों पर बेसिक ड्यूटी धाई फीस्दी से घटा कर शुनी कर दी है इससे प्रमुक खादे तेलों की थोक कीमतों में 4 से लेकर 7 रुपे प्रती लिटर की कटोती की गई है सरकार ने खादे तेलों पर 5 से 20 फीस्दी तक क्रिशी सेस भी घटाया है इससे कुछ राज्यों में सरसों के तेल की कीमतों में गिरावटाई है क्रिशी उपकर 20 प्रतिशत से घटा कर साढ़े 7 प्रतिशत तथा कच्चे सोयाबीन तेल और कच्चे सूरज मुखी तेल पर क्रिशी उपकर घटा कर 5 प्रतिशत कर दिया गया है इस कटोटी के बाद कच्चे पाम ओयल पर कुल शुलक अब 3.5%, कच्चे सोयाबीन और सनफ्लावर तेल पर 5% रह गया है रिफाइंट पामलिन तेल, रिफाइंट स्वयाबीन तेल और रिफाइंट सनफ्लावर तेल पर आधार शुल्क साढ़े 32 प्रतिशत से घटा कर साढ़े 17 प्रतिशत कर दिया गया है कटोती से पहले सभी कच्चे खादे तेलों पर क्रिशी धांचागत उपकर 20 प्रतिशत था कटोती के बाद कच्चे पाम ओयल पर प्रभावी शुल्क 8.25 प्रतिशत जबकि कच्चे स्वयाबीन और सनफ्लावर दोनों प्रकार के तेल पर 5.25 प्रतिशत होगा कादे तेल की कीमतों पर अंकुष के लिए सरकार ने पाम ओयल, सनफ्लावर और सोयाबीन तेल पर आयात शुल्क को तरक संगत बनाया है इसके लावा राश्य कमोडिटी और डिरिवेटिव एक्स्चेंज पर कच्चे तेल का वाइदा कारोबार स्थागित कर दिया गया है और भंडारन सीमा लागू कर दी गई है और इसी बीच केंदर सरकार ने राज्यों से कहा है कि कीमतों में नियंतरन के पूरे प्रयास किया जाएं हाल के दिनों में केंदर सरकार ने पाम, सोयाबीन और सोरज मुखी के तेल की कच्ची किसमों पर मूल शुल्क को घटा दिया है इसी के साथ रिफाइन खादे तेलों पर शुल्क में कटाथी की गई है केंदर के इस कदम से उब्भोकताओं को राहत मिल रही है